प्रकाश स्वयं का होता है, ठीक? और अप्रकाशी जो वस्तु होती है उसके पास अपना प्रकाश स्वयं का नहीं होता है, अर्थात वह चमकने वाली वस्तुओं के प्रकाश से प्रकाशित होती है। प्रकाश स्वयं का होता है। अब समझिए, दूसरा हम बताए थे अप्रकाशी। अप्रकाशी मतलब ये हो गया, इसके अंतर्गत आएँगे, ठीक ना, पृथ्वी जैसे, पृथ्वी जैसे, ठीक ना, ग्रह, पृथ्वी जैसे ग्रह, ठीक। तो ध्यान दीजिए, ये जो पृथ्वी है, पृथ्वी के पास अपना प्रकाश नहीं होता है, पृथ्वी के पास अपना प्रकाश नहीं होता है। ये पृथ्वी जो होती है तारे, ठीक ना, चमकने वाली चीजों के प्रकाश से प्रकाशित होती है। चमकने का मतलब ये हो गया, ये सूर्य जो है आपका क्या है, तारा है, और इसी तारे की सहायता से जो पृथ्वी होती है वह प्रकाशित होती है, ठीक। अगर सूर्य नहीं होता तो पृथ्वी क्या है, पूरा का पूरा अंधकार इस पृथ्वी पर रहता। हम लोगों का जो जीवन हो रहा है वह भी क्या होता है, अंधकारमय रहता है। समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गए आपके तारे और एक ग्रह। समझ में आया? अब ध्यान दीजिएगा, यही से समझने वाली चीज है। ये तारे हैं, ठीक है ना, और तारों का एक क्या होता है, जो समूह होता है, इसी समूह को कहते हैं क्या, तारामंडल। क्या होता है, तारामंडल, ठीक। तारों के समूह को क्या कहते हैं, तारामंडल, ठीक। अब ध्यान दीजिए, यह जो तारामंडल होता है, इस तारामंडल के ये जो समूह होता है, क्या होता है, समूह। ये जो समूह होता है किसका, तारामंडल। इस तारामंडल के समूह को कहते हैं निहारिका। क्या कहते हैं, निहारिका। या इसी निहारिका को कहते हैं आकाश गंगा। क्या कहते हैं, आकाश गंगा, ठीक।
इसे क्या कहते हैं? आकाश गंगा, या इसी को कहते हैं निहारिका। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़िए। अब यहाँ जो समूह चल रहा है, इस समूह को जरूर समझिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है। ये पूछ सकता है निहारिका, निहारिका का संबंध किससे है? तो यहाँ पर क्या होगा? तारामंडलों के समूह को क्या कहते हैं? निहारिका कहते हैं। क्या कहते हैं? निहारिका कहते हैं, या इसी को कहते हैं आकाश गंगा। ठीक, क्लियर हुआ? अगर यहाँ से क्वेश्चन आते हैं तो आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़िए। अब ध्यान दिए, यहीं पर समूह बनाइए किसका? ये जो निहारिका थी, निहारिका के समूह को, निहारिका के समूह को क्या कहते हैं? ब्रह्मांड कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रह्मांड कहते हैं। क्लियर हुआ? आइए यहाँ ध्यान ये बताए, इस ब्रह्मांड में दो तरह की चीजें होती हैं। एक होती है चमकने वाली, अर्थात प्रकाशी चीज। प्रकाशी चीज में जैसे आपका क्या है, सूर्य जैसे तारे, तारों के पास अपना स्वयं का प्रकाश होता है। ठीक, आइए यहाँ पर अप्रकाशी, अप्रकाशी का मतलब ये हो गया, ध्यान ये कि इसके अंतर्गत आता है जैसे आपका ये पृथ्वी जैसे ग्रह, ग्रहों और उपग्रहों के पास क्या होता है, अपना प्रकाश नहीं होता है। क्या होता है? अपना प्रकाश नहीं होता है। ये तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। किसके प्रकाश से? तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान दीजिए, ये जो तारा है, इन तारों के समूह को तारामंडल कहते हैं। तारों के समूह को क्या कहते हैं? तारामंडल। और तारामंडलों के समूह को क्या कहते हैं? निहारिका, या इसी को कहते हैं आकाश गंगा। ठीक ना? आइए फिर क्या होता है, ये जो आकाश गंगा है, इस आकाश गंगा के समूह को कहते हैं ब्रह्मांड। क्या कहते हैं? ब्रह्मांड। यहां तक तो क्लियर हुआ होगा। ठीक, वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपके इसी में छिपे हुए, लगभग 8-10 क्वेश्चन।
बताए भी कि तारामंडल किसका समूह है? तारों का समूह है। निहारिका या आकाश गंगा किसका समूह है? ये है। ठीक, ये जो ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड किसे कहते हैं? तो निहारिका या आकाश गंगा के समूह को ब्रह्मांड कहते हैं। तो ये सारी चीजें आपकी किससे हो गई? ब्रह्मांड से हो गई। अब इसी में हम पढ़ेंगे। अब ध्यान दिए सबके प्रकार के बारे में। प्रकार में कौन है? जैसे तारों के प्रकार, तारे कितने प्रकार के होते हैं? ये निहारिका है, निहारिका कितने प्रकार की होती है? ठीक, इन सब के प्रकार के बारे में क्लियर हुआ? चलिए, अब शुरुआत हुआ था आपका किससे? तारों से। यहां लिखेंगे तारों के प्रकार। तारों के प्रकार में जानने का प्रयास करेंगे कि तारे कितने प्रकार के होते हैं। समझ में आया कि नहीं? तारों के प्रकारों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे कि जो तारे होते हैं कितने प्रकार के होते हैं। ठीक, कुछ लोग तो ऐसे होंगे जो पहली बार सुन रहे होंगे, कुछ लोग तो मान लीजिए सुने ही होंगे या जानते होंगे। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो तारे होते हैं, तारे जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। तीनों प्रकारों में जानिएगा, ये होता है आपका पहला है छोटा तारा। क्या है? छोटा तारा। ठीक, दूसरा आपका है मझला तारा और तीसरा है आपका बड़ा तारा। क्या है? बड़ा तारा। ठीक ना? चलिए, समझ में आया होगा। तारे कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। कितने प्रकार के? तीन। छोटा, मझला, बड़ा। समझ में आया होगा। अब इसे सुनने के बाद एक प्रश्न जरूर मन में गूंज रहा होगा कि ये तो हो गया कि गुरुजी ये बताइए कि मझला तारा कौन है, सूर्य किस किस तारे के अंतर्गत आएगा? तो ध्यान, ये सूर्य जो आता है ये आता है आपका मझले तारे के अंतर्गत। सूर्य किस तारे के अंतर्गत आता है? मझले तारे के अंतर्गत आता है। किस तारे के अंतर्गत? मझले तारे के अंतर्गत।
समझ में आया? किस तारे के अंतर्गत? मझले तारे के अंतर्गत। क्लियर होगा? चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्योंकि भाई सूर्य जो है ये धरती पर जो सृष्टि का सबसे बड़ा जो स्रोत है ये सूर्य ही है। समझ में आया कि नहीं? क्लियर हुआ? आइए यहाँ पर अब ध्यान दीजिए। अच्छा एक चीज ये बताइए कि जैसे मानव की क्या होती है, उत्पत्ति होती है, क्या होती है? उत्पत्ति होती है। उसी तरह से क्या होता है, तारों की भी उत्पत्ति होती है और तारों की मृत्यु भी होती है। समझ में आया कि नहीं? तारों की उत्पत्ति भी होती है, तारों की मृत्यु भी होती है। कैसे? अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले जानेंगे तारों की उत्पत्ति कैसे होती है। समझिएगा, बस इसी बगल में हम बता रहे हैं, ठीक, ध्यान दीजिएगा। ये हम बताएँ इसके पहले कि इस ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाई जाती है, ये हाइड्रोजन गैस पाई जाती है। ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? हाइड्रोजन। ठीक, कौन सी गैस पाई जाती है? हाइड्रोजन। और यही हाइड्रोजन, ध्यान दीजिए, हाइड्रोजन के जब दो नाभिक आपस में मिलते हैं, समझिएगा, हाइड्रोजन के जब दो नाभिक आपस में मिलते हैं तो तुरंत वही शुरू हो जाती है नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया। क्या शुरू होती है? नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया। क्लियर हुआ? फिर एक बार, हाइड्रोजन के जब दो नाभिक आपस में मिलते हैं तो यहां शुरू होता है नाभिकीय संलयन की क्रिया। किसकी शुरुआत होती है? नाभिकीय संलयन की क्रिया। ठीक, जब नाभिकीय संलयन की क्रिया शुरू होती है तो इसी नाभिकीय संलयन की क्रिया से क्या होती है, एक तारे का जन्म होता है। तारे की क्या होती है? उत्पत्ति होती है। क्या होती है? उत्पत्ति होती है। किसकी उत्पत्ति होती है? तारे की।
उत्पत्ति होती है। समझ में आया नहीं? किसकी उत्पत्ति होती है? तारे की। समझ में आया? अच्छा, एक चीज और ध्यान दीजिएगा, उत्पत्ति हो गई, तब यही कहेंगे गुरुजी जब उत्पत्ति होगी तो इसकी तो मृत्यु भी होती होगी। प्रश्न जरूर आएगा ना, दिमाग में अपोजिट जरूर गूंजता रहता है। और सही बात है, जिसकी उत्पत्ति हुई है उसकी मृत्यु भी क्या है, संभव आज नहीं तो कल क्या होगी, उसकी मृत्यु होगी। मृत्यु होगी ना। तो ध्यान ये कि मृत्यु कैसे होती है, जैसे होता क्या है कि हमारी उत्पत्ति, हमारी उत्पत्ति हुई है, आप लोगों की उत्पत्ति हुई है, जितने भी जीवधारी हैं उनकी उत्पत्ति हुई है, बहुत सारे लोगों की उत्पत्ति हुई है। समझ में आया कि नहीं? तो ध्यान ये कि उत्पत्ति होने के बाद धीरे-धीरे हम क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं। और ग्रोथ करने के बाद एक ऐसी स्थिति आती है कि सारे लोगों की अवस्थाएँ ढलने लगती हैं और ढलने के बाद क्या होता है, उनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक, उसी तरह से ये जो तारा होता है, क्या होता है, तारे। ध्यान दीजिएगा, जब हाइड्रोजन के दो नाभिक आपस में मिलते हैं तो नाभिकीय संलयन की क्रिया प्रारंभ होती है। नाभिकीय संलयन क्रिया प्रारंभ होने से एक तारे का जन्म होता है। ठीक, अब ध्यान दीजिएगा, जब तारे की उत्पत्ति का ये मुख्य स्रोत जो है हाइड्रोजन है। अब यही से ध्यान दीजिए, हाइड्रोजन को क्या करिए, समाप्त कर दीजिए, तो नाभिकीय संलयन की क्रिया अपने आप क्या होगी, समाप्त हो जाएगी। और जब नाभिकीय संलयन की क्रिया समाप्त होगी, तुरंत वही धीरे धीरे करके ये तारे की मृत्यु होने लगेगी। जैसे भोजन हम करते हैं और हमारे भोजन को क्या किया जाए, कम कर दिया जाए। ठीक, क्या किया जाए, कम कर दिया जाए। जब हमारे भोजन को कम कर देंगे, धीरे धीरे हम क्या होंगे, कमजोर होंगे। कमजोर होते होते एक ऐसी अवस्था आएगी कि हम क्या करेंगे, अपने मृत्यु को प्राप्त कर जाएँगे। समझ में आया कि नहीं? तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये जो तारे हैं, तारों का मुख्य भोजन जो है ये क्या है, हाइड्रोजन है। यदि हाइड्रोजन को समाप्त कर दिया जाए तो ये अपने आप ही क्या होंगे, कमजोर हो जाएँगे, और कमजोर होने के बाद तुरंत इसकी क्या होगी, मृत्यु हो जाएगी। ठीक, समझ में आया? चलिए अब ध्यान दीजिए, यहाँ से ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा हम लोग ले चलते हैं दूसरी तरफ, इसी को जोड़ते हैं, दूसरी तरफ से जोड़ते हैं। कैसे जोड़ेंगे? जैसे मान लीजिए ये हम लोग भोजन बनाते हैं किस पर? मान लीजिए बहुत लोगों के पास क्या है, सिलेंडर है, अन्य चीजें हैं, सिलेंडर पर भोजन बनाते हैं, ठीक है। लेकिन गांव देहात में जो भोजन बनता है वो किस पर बनता है? लकड़ी पर। किस पर बनता है? लकड़ी पर। ठीक, किस पर बनता है? लकड़ी पर बनता है। ध्यान दीजिएगा, लकड़ी पर बनता है तो लकड़ी को जलाते हैं, जलाने के दौरान क्या होता है, लकड़ी तब तक जलती रहती है कि जब तक कि इसके सारे पदार्थ ना जल जाए, है कि नहीं? जब तक कि इसके सारे पदार्थ क्या है, ना जल जाए, तब तक वो क्या होता है, पूरी लव के साथ जलती रहती है। और एक ऐसी अवस्था आती है कि लकड़ी जब पूर्ण रूप से जल जाती है तो यह क्या हो जाती है, लाल हो जाती है, ठीक ना। और जब यह लाल होती है तो इसी को क्या कहते हैं अपनी भाषा में, अंगारा। क्या कहते हैं? अंगारा। यही ना कहते हैं, क्या कहते हैं? अंगारा। और उसी अंगारे पर क्या करते हैं, लाभ उठाते हैं, भोजन पकाते हैं, ठीक। यही अंगारा फिर क्या होता है, धीरे धीरे अंगारे पर क्या होता है, सफेद सफेद झुर्री पड़ने लगती है। देखे होंगे क्या होती है, सफेद सफेद झुर्री पड़ती है और वही झुर्री फिर क्या होती है, सफेद हो जाती है। तो ध्यान दीजिए, जब ये छोटा तारे की, ये छोटे तारे की मृत्यु होगी, क्या होगी, मृत्यु, ठीक। तो छोटे तारे की जब मृत्यु होगी तो यह बनेगा क्या, लाल दैत्य। क्या बनेगा, लाल दैत्य, या इसी को कहते हैं सफेद बामन। क्या कहते हैं, सफेद बामन। क्या कहते हैं, सफेद बामन। जब छोटे तारे की मृत्यु होगी तब। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। दूसरा था आपका मझला तारा। कौन सा था? मझला तारा।
ठीक, कौन सा तारा था? मझला तारा। समझ में आया कि नहीं? तो ध्यान दिए कि मझले तारे की भी मृत्यु होगी, बड़े तारे की भी मृत्यु होगी। तो ये तो क्या है, सारे तारों की मृत्यु होगी, और जिसे क्या कहते हैं, अलग अलग नामों से जाना जाता है। ये मझला तारा था। तीसरा था आपका बड़ा तारा। क्या है? बड़ा तारा। ठीक, क्या था? बड़ा तारा। तो ध्यान दिए कि अब तक ये बताए कि जब छोटे तारे की मृत्यु होगी तो वह बनेगा लाल दैत्य, या उसी को कहते हैं सफेद बामन। क्या कहते हैं? सफेद बामन। समझ में आया कि नहीं? और जब ये तारे मिलते हैं तो इसमें होता क्या है कि ये जो नाभिकीय संलयन की क्रिया प्रारंभ होती है उसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ठीक ना, ये सारी चीजें होती है। तो जब ये सारे तत्व समाप्त हो जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन और जो प्रोटॉन होते हैं इसकी कक्षा को छोड़ करके बाहर चले जाते हैं, ठीक ना। तो इसलिए इन दोनों क्या कहते हैं, न्यूट्रॉन तारा। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता नहीं है, थोड़ा सा लंबा समय ये सारी चीजें ले रही है। बस इतना जानिए कि इनके मरने की घटना को किसने समझाया था, तारों के मरने की घटना को किसने समझाया था, ठीक। तो ध्यान दिए कि तारों के मरने की घटना को, तारों के मरने की घटना को, मरने की घटना को किसने समझाया था? चंद्रशेखर, चंद्रशेखर सुब्रमण्यम। क्या है? सुब्रमण्यम। इन्होंने क्या किया, क्या किया था? तारों के मरने की घटना को समझाया था और इसीलिए इन्हें क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार भी मिला था। किसको मिला था? चंद्रशेखर सुब्रमण्यम को। ठीक, समझ में आया कि नहीं? तो थोड़ा सा इसे भी ध्यान दीजिए, अब यहीं पर बता दें डायरेक्ट। तो इसे कहते हैं न्यूट्रॉन तारा। क्या कहते हैं? जब इसकी मृत्यु होगी मझले तारे इसे कहेंगे न्यूट्रॉन तारा, या इसी को कहते हैं पल्सर तारा। क्या कहते हैं? पल्सर तारा। ठीक, और उसके बाद जब इसकी मृत्यु होती है इसे कहते हैं ब्लैक होल। क्या कहते हैं? ब्लैक होल। ठीक, इसे क्या कहते हैं? ब्लैक होल कहते हैं। समझ में आया? क्लियर हुआ? तारों के मरने की घटना, जब छोटा तारा मरे म, उसकी मृत्यु होगी तो उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे लाल दैत्य या सफ़ेद बामन। जब मझले तारे की मृत्यु होगी तो उसे कहेंगे न्यूट्रॉन तारा या पल्सर तारा। ठीक? जब बड़े तारे की मृत्यु होगी तो इसे कहेंगे ब्लैक होल। क्या कहेंगे? Black hole. क्लियर हुआ? इन तीनों के मरने की घटना को किसने समझाया था? चंद्रशेखर सुब्रमण्यम ने। किसने समझाया था? चंद्रशेखर सुब्रमण्यम ने। और इसीलिए चंद्रशेखर सुब्रमण्यम को क्या है? नोबल पुरस्कार भी मिला था। क्लियर हुआ? तो यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है लगभग चार पाँच। किससे बनेगा? तारों के मरने की घटना से संबंधित। किसने समझाया था? किसने नहीं समझाया था? ये सारी चीज़ें क्या है? आपके क्वेश्चन में आ सकते हैं, आपकी परीक्षाओं में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक? चलते रहे ना। चलिए, ये चीज़ें तो हो गई। अब हम बताते हैं, ये हो गए तारे के प्रकार। तारों के प्रकार में दूसरा तारों के समूह को तारामंडल कहते हैं। ये चीज़ें तो क्लियर हो गई। उसके बाद उसके नीचे आपका जो तारामंडलों के समूह को क्या कहते हैं? निहारिका कहते हैं, या उसी को क्या कहते हैं? आकाश गंगा। समझ में आया नहीं? तो अब आकाश गंगा के बारे में बताएँगे कि आकाश गंगा कितने प्रकार की होती है। ठीक, चलिए नोट करिए इसे। आकाश गंगा, ये है आपका आकाश गंगा। अब जानेंगे आकाश गंगा के, ठीक ना, डायरेक्ट लिखिए प्रकार। क्या लिखेंगे? प्रकार। ठीक, आकाश गंगा के प्रकार। तो आकाश गंगा के कितने प्रकार होती है? ये होती है तीन प्रकार की। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। क्लियर हुआ? तो ध्यान दें, तीन प्रकारों में पहला आपका है गोलाकार। ये होता है गोलाकार, दूसरा होता है सर्पाकार, ठीक, और तीसरा होता है अनियमित। क्या होता है? अनियमित। तो आकाश गंगा कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। <clears throat> पहला आपका है गोलाकार, दूसरा है आपका सर्पाकार, और तीसरा जो है ये आपका है अनियमित। क्या है? अनियमित। ठीक। अब प्रश्न ये उठा होगा कि आखिर में इसका मतलब क्या है, क्यों ऐसी आकाश गंगाएं होती हैं, क्या इनका तारों से कैसे कैसे क्या क्या संबंध होता है, ठीक, क्या क्या संबंध होते हैं, बस उसी के बारे में बताएंगे, कैसे कैसे संबंध होता है, कौन तारे कहाँ पाए जाते हैं, कौन तारे कहाँ पाए जाते हैं और किसमें सबसे ज्यादा तारों की उत्पत्ति होती है। ठीक, बस आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। पहला जो था ये था आपका गोलाकार। गोलाकार में ध्यान दीजिए, इसमें जो तारे पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं कौन से तारे? पुराने तारे। कौन से तारे पाए जाते हैं? पुराने तारे। कौन से तारे पाए जाते हैं? इसमें पाए जाते हैं पुराने तारे। ध्यान दीजिएगा, गोलाकार निहारिका में किस प्रकार के तारे? पुराने तारे। समझ में आया? इसमें नए तारों की उत्पत्ति नहीं होती है। समझ में आया कि नहीं? तो गोलाकार निहारिका में पुराने तारे। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा है, दूसरा आपका है सर्पाकार निहारिका। ठीक ना, कौन सी है? सर्पाकार निहारिका।
ठीक? तो ध्यान दिए कि सर्पाकार जो निहारिका है, इस सर्पाकार निहारिका में ध्यान दीजिएगा, इसमें नए और पुराने दोनों प्रकार के तारे पाए जाते हैं। ठीक? इसमें क्या है? नए और पुराने, ठीक ना? दोनों प्रकार के तारे पाए जाते हैं। दोनों प्रकार के तारे पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। ठीक? तो सर्पाकार निहारिका में नए और पुराने तारे दोनों पाए जाते हैं। क्लियर हुआ होगा? चलिए, अब ध्यान दीजिएगा, ये जो सर्पाकार निहारिका है, इस सर्पाकार निहारिका के एक कोने में यहीं पर आपका क्या है, ये सूर्य है। कौन है? सूर्य है। ठीक? तो सूर्य की स्थिति किस निहारिका में है? सर्पाकार निहारिका में है। समझ में आया कि नहीं? सूर्य की स्थिति किसमें है? यह है आपकी सर्पाकार निहारिका में, और इस सर्पाकार निहारिका के एक कोने में है। क्लियर हुआ? ध्यान दीजिएगा, ये जो मैं बता रहा हूं, यदि आप चाहते हैं नोट्स बनाना तो नोट्स भी आराम से बना सकते हैं। समझ में आया कि नहीं? और नोट के साथ साथ ये मैं बता रहा हूं आपकी परीक्षाओं के लिए भी यहां से बहुत, ये जो ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और कई बार यहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं। हर परीक्षाओं में एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस बार इसके आगे जितने भी आर ओ ए आर ओ, ठीक ना, जो परीक्षाएं हैं, यहां से क्वेश्चन आपका ब्रह्मांड से उठ सकता है या मिल सकता है। ध्यान दीजिएगा, जरूर एक दो क्वेश्चन आपका यहां से मिलेगा, श्योर मिलेगा। ठीक, चलिए तो ध्यान दीजिए, ये जो सूर्य है किस निहारिका में पाया जाता है? ये पाया जाता है सर्पाकार निहारिका में। क्लियर हुआ? समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। तीसरा आपका है अनियमित निहारिका। अनियमित निहारिका में इनका कोई क्या होता है? आकार नहीं होता है। अनियमित निहारिका क्या होती है? इनका कोई आकार नहीं होता है। समझ में आया कि नहीं? तो ध्यान ये, ठीक, तो ये जो अनियमित निहारिका होती है, इस अनियमित निहारिका में नए तारे पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? नए तारे पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं? अनियमित निहारिका में। मतलब ये किसमें नए तारों की जो है बराबर उत्पत्ति हो रही है। क्या हो रही है? नए तारों की उत्पत्ति हो रही है। हमेशा कुछ न कुछ इसमें नए तारे क्या हैं? आ रहे हैं, उनकी संख्या बढ़ रही है। चलिए एक क्वेश्चन का आप उत्तर दीजिएगा कि सर्पाकार निहारिका में किस प्रकार के तारे पाए जाते हैं? ठीक, तो इसे जरूर लिखिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये हो गया आपका, बताए कि तारों के प्रकार, निहारिका के प्रकार। ठीक, समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहीं से ध्यान दीजिएगा, एक पॉइंट और नोट करिएगा। ये ब्रह्मांड की इकाई, ब्रह्मांड की इकाई, ठीक, ब्रह्मांड की इकाई क्या है? ये है आपका तारे। तो ब्रह्मांड को किससे मापा जाता है? तारों से मापा जाता है। किससे मापा जाता है? तारों से मापा जाता है। ठीक, अगर इकाई पूछेगा तब कहेंगे कि ब्रह्मांड की इकाई तारे हैं। अगर पूछता है कि ब्रह्मांड किसे कहते हैं तो इसमें कहेंगे निहारिकाओं के समूह को या आकाश गंगा के समूह को ब्रह्मांड कहते हैं। इन चीजों का विशेष करके ध्यान दीजिएगा। ठीक, निहारिका, निहारिका ये जो होती है निहारिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? ब्रह्मांड कहते हैं। और ब्रह्मांड की इकाई क्या है? तारे हैं। और इसी तारे से हम क्या करते हैं? उन सारी चीजों को, ब्रह्मांड को मापते हैं कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है। क्लियर हुआ? चलिए।